और मजदूर भाइयों के साथ हमेशा हमारे हेमंत सोरेन जी रहे हैं, झारखंड मुक्ति मोर्चा रहा है। हम लोगों के लिए, खास करके मजदूर भाइयों के लिए बात करने वाला कोई नहीं। मजदूरों को हम लोगों के साथ हमेशा से भेदभाव किया है, झारखंड की जनता के साथ भेदभाव, पिछड़ा आदिवासी अल्पसंख्यक, इसके बारे में सोचने वाला कोई नहीं। बाहर में फंसे हुए थे। किसी को झारखंड में अगर बस से, रेल से या हवाई जहाज से अगर झारखंड में लाए हैं मजदूर भाइयों और मजदूर भाइयों के साथ हमेशा हमारे हेमंत सोरेन जी रहे हैं, झारखंड मुक्ति मोर्चा रहा है, महागठबंधन हमेशा साथ में रहा है। देख रहे हैं झारखंड में बहुत सारे बड़े-बड़े नेता केंद्र से आ रहे हैं और केंद्र से आते आते उसमें साथ में आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोगों के लिए, खास करके मजदूर भाइयों के लिए बात करने वाला कोई नहीं है। बड़े-बड़े नेता आते हैं, वादे करके जाते हैं, लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगी कि झारखंड में हमारे मजदूर भाइयों का अगर हिंदुस्तान में देखा जाए तो उनका रैंकिंग सबसे नीचे आता है। उनको जो पैसा मिलता है वो पैसा का दर सबसे नीचे है। और पूरे हिंदुस्तान में उन्होंने सिर्फ झारखंड वासियों को, यहाँ के मजदूरों को, हम लोगों के साथ हमेशा से भेदभाव किया है, झारखंड की जनता के साथ भेदभाव किया है। चाहे उनकी मेहनताना आपको पैसे की बात हो, उसमें सबसे नीचे की श्रेणी में झारखंड आता है। और हेमंत जी हर वक्त केंद्र से यही मांगते थे कि मनरेगा का जितना पैसा है वो हम लोगों को दिया जाए, लेकिन मैं आपको बताना चाहती हूँ लोग की केंद्र सरकार की कान में जू तक नहीं रेंगती है। अगर गरीब गुरबा की बात आए, मजदूरों की बात आए, हमारे राज्य के मनरेगा मजदूरों के लिए उनको पैसा बढ़ाने का भी काम किया। और साथ ही साथ जो गर्भवती महिलाएं हैं, दिव्यांग हैं, हमारे वृद्ध हैं, उन लोगों को बिरसा हरित ग्राम से योजना से जोड़ा, जिससे वे फलदार पौधे लगा भी सकते हैं, उनकी कुड़ाई भी कर सकते हैं और उसको लगाने देखने के लिए हर उनको एक राशि भी दी जाती है ताकि उनको किनके किसी के सामने हाथ फैलाना ना पड़े। ये सोच है हेमंत सोरेन जी की, चाहे महिला गर्भवती ही क्यों ना हो, चाहे महिला वृद्ध ही क्यों ना हो, चाहे इस राज्य में दिव्यांग ही क्यों ना हो, वो भी आत्मनिर्भर हो करके अपना जीवन व्यतीत कर सकता है। और ये है हेमंत सोरेन जी की सोच। हमेशा हर लोगों को एक साथ आगे बढ़ाने का काम करता है, ये कभी भेदभाव नहीं करता।
आप लोगों को शायद पता ही होगा, हमारे बगल के राज्य में, बिहार में एक दलित परिवार का घर जला दिया गया था। सोच देखिए, दलित परिवार का घर जल गया था, जला दिया गया था, उसमें कितने सारे बच्चे, परिवार, बड़े बुजुर्ग थे। लेकिन सोच इतनी विध्वंसक है, इतनी नफरती सोच है, और वहां किसकी सरकार है वो आप लोगों को पता है, वहां भाजपा की सरकार है। कभी नहीं चाहते कि हम लोग मजबूत हो। और आज झारखंड में हेमंत सोरेन जी जितनी योजनाएं लेकर के आ रहे हैं, ये किसी जाति धर्म के आधार पर में नहीं, हम लोग उसकी नफरत, हम लोग, ये लोग चाहते हैं कि यहाँ पर में नफरत हो, झारखंड टूट जाए, बिखर जाए, सब आपस में लड़े, फूट डालो शासन करो के बारे में ये लोग सोचते हैं, और यही ये लोग झारखंड में लेकर आए हैं। आज आप देख सकते हैं कि झारखंड में कितने बड़े-बड़े नेता आ रहे हैं और अपने दादा अपना बेटा के साथ है या नहीं है। ये यात्रा, ये यात्रा सिर्फ एक योजना को आगे बढ़ाने की यात्रा नहीं है, ये सबको संगठित करने के लिए ये यात्रा है। हमारे दलित, पिछड़ा, गरीब, गुरबा, आदिवासी, अल्पसंख्यक, हमारे सभी लोगों को, हमारे सभी जाति धर्म के लोगों को एक साथ संगठित करने के लिए ये यात्रा है। हजार रुपए की बात नहीं है। आज झारखंड में, आज झारखंड में एक मुख्यमंत्री को जेल में भेजने का काम करते हैं बीजेपी वाले लोग। जनता इस बार आप लोगों को जवाब देना है, क्योंकि हेमंत सोरेन जी आपका अपना भाई है, आपका अपना दादा है, जो हर वक्त हर घड़ी इस प्रयास में है कि किस तरीके से झारखंड को बताया, बचाया जाए। ये जो झारखंड बना है हमारे दिशम गुरु शिबू सोरेन जी के त्याग से बना है। कि बहुत लोग आप लोगों को बरगलाने के लिए आएंगे और ये बताएंगे कि ये जो योजना चल रही है ये केंद्र से चल रही है, लेकिन अभी मैंने जितना गिनाया लिस्ट बहुत ज्यादा लंबी है। ये जितनी भी योजनाएं झारखंड में है वो हमारे हेमंत सोरेन जी की तरफ से है। और आप लोगों को ये सुनिश्चित करना होगा कि आप गलत के साथ में हैं या सच के साथ में हैं, क्योंकि सच का सफर थोड़ा कठिन होता है, बहुत सुगम रास्ता नहीं होता है। एक लाख छत्तीस हजार करोड़ केंद्र से मांगा है, लेकिन अभी तक पैसा हेमंत जी को नहीं मिला है। अगर ये पैसा मिल जाता तो हमारे झारखंड का जो विकास अभी हेमंत जी कर रहे हैं, इससे कई गुना तेजी से इसका विकास होता।